नमस्कार। BuCAudio में बहुत बहुत स्वागत करता हूँ मैं आपका दोस्त बृजेश। और दोस्तों, आज लेकर के हाजिर हूँ इसहाक रामदुर्गी का कहानी संग्रह प्रोपेगेंडा। आज पेश है इसमें से कहानी ट्रेन नंबर सत्रह चार सौ पंद्रह। और चलिए चलते हैं कहानी में आगे की ओर। लक्ष्मी कुछ दिनों से बहुत उदास रहने लगी थी। एक दो बार पूछा भी था माँ ने, लेकिन लक्ष्मी ने थकान होने की वजह बताकर पल्ला झाड़ लिया था। आए दिन लाखन सेठी के घर से निकलते ही लक्ष्मी का हाव भाव बदला बदला सा लगता। यह सिलसिला जारी रहा तो उसने कई तरीकों से पूछताछ की, परंतु लक्ष्मी के मुँह से ऐसी कोई बात सामने नहीं आई। सयानी हो गई है, अब हर चीज़ को हल्के से लेना भी तो खतरा मोल लेने जैसा होगा। ऐसे ही चुप भी तो रहा नहीं जा सकता। क्या जाने कभी किसी की जातियाँ सहते हुए भी मजबूरी में कुछ कहते नहीं बनता हो। भगवान ना करे ऐसा भी मेरी लक्ष्मी के साथ भी हो रहा हो। कई उलझनों में फंसी माँ ने आखिरकार निर्णय ले लिया। उस दिन काम से निकलते ही रोज की तरह वो घर नहीं गई, बल्कि लक्ष्मी को साथ लेकर सीधे पास के अस्पताल गई। महीनों से दिन में जमे शक के कचरे को निकाल फेंकना चाहती थी। माँ भले ही अनपढ़ थी, पर इस समस्या से निपटने के लिए उसने माकूल रास्ता ढूंढ निकाला था। किसी महिला डॉक्टर से पहले ही कुछ बात हुई होगी शायद, इसलिए वहाँ जाते ही उस डॉक्टर ने बिना कुछ सवाल पूछे लक्ष्मी को चेकअप के लिए बुला लिया। उधर लक्ष्मी कहे जा रही थी कि उसे कुछ नहीं हुआ है, वो बिल्कुल ठीक है, लेकिन डॉक्टर ने उसकी एक न सुनी। अपनी रिपोर्ट के लिए जो करना था वो करती रही। रिपोर्ट के परिणाम सुनते ही माँ के पैरों तले ज़मीन खिसक गई। आँखों के आगे अंधेरा छाने लगा। उसका शक हकीकत में तब्दील हो गया था। माँ की हालत देखकर लक्ष्मी इतनी भयभीत हो गई कि अब उसे यकीन होते चला कि जो उसने मजबूरी में सहा है, वही अब उसकी जान लेने पर आमदा है। माँ के काम से निकाले जाने के भय से उसे हालात से समझौता करना पड़ा था। आखिर सवाल पापी पेट का था और अब यही पेट पेट की जान लेने में तुला है। कैसी विडंबना है, पेट की रक्षा के लिए पेट की बलि देनी पड़ती है। मामला बड़ा संगीन था। गर्भपात की सीमा से बाहर निकल चुका था। मां के लाख मिन्नतों के बावजूद डॉक्टर ने इनकार करते हुए कहा था, देख रुकमा, तीन माह से ऊपर हो चुका है, ऑपरेशन नहीं कर सकते। ऐसे में एक के बदले दो दो जान जाने का खतरा रहता है, और तो और ये कानूनी तौर पर अवैध है। तुम्हारे साथ मैं भी जाऊँगी हवालात, थोड़ा सब्र से काम लेना होगा तुझे। सुन, पहले तेरी छोरी से पूछ ले कि वो कौन है, कहीं कोई जबरदस्ती हुई हो तो मामला पुलिस स्टेशन का बनता है। डॉक्टर की बातों में सच्चाई तो थी, लेकिन इतनी कड़वी कि न निगलते बन रहा था न थूकते।
लक्ष्मी की सूरत भी देखते नहीं बन रहा था। सबसे ज़्यादा गुस्सा तो उसे अपने आप पर आ रहा था, कैसे उस वहशी दरिंदे की मीठी मीठी बातों में आकर अपनी मासूम चोरी को उसके हवाले कर दिया। चौके बर्तन के काम के इन तीन घरों में सिवाय उस लाखन सेठी के कोई लक्ष्मी से इतनी मधुरता अपनेपन से बात नहीं करता था। और तो और वो हमेशा उस समय घर में ही रहा करता, जो दूसरे अपने अपने काम से या तो निकल गए होते या निकलते रहते। अफसोस की ऐसा शक था जो कभी पुख्ता नहीं हो पाया। जब भी दोनों की उम्र के बारे में सोचती तो उन दोनों में पिता पुत्री की झलक दिखाई देती। बस इस एक कारण ने कभी उस शक को हावी होने नहीं दिया था। अब उसी एक गलती की वजह से यह दिन देखने को मिल रहा है। भला कोई बेटी की उम्र की लड़की से ऐसी हैवानियत दिखा सकता है? ये हैवानों की जात ही ऐसी होती है। कोई भरोसा नहीं इनका। जिस कोख से निकले उसी पर टूट पड़ेंगे। माँ अब चुप रहने वाली नहीं थी। दूसरे दिन सुबह अपार्टमेंट के सारे लोग इकट्ठा हो गए थे। वो चीखते चिल्लाते हुए लाखन सेठी पर गालियों की बौछार कर रहे थे। उधर लाखन बड़ी ही नम्रता से अपनी झूठी दलीलें पेश कर रहा था। लोग समझ रहे थे कि कुछ तो इनके साथ गलत हुआ है, लेकिन बात चौका बर्तन मांझने वाले बनाम सुशिक्षित सुविधा संपन्न की थी, शिक्षित बनाम अशिक्षित की थी, सभ्य और असभ्य के बीच की थी। ज़ाहिर सी बात थी कि जो साथ में रहता है, उससे इन गवारों के कारण क्यों दुश्मनी मोल ली जाए? बहुतों ने इस मामले को नजरअंदाज करना ही वाजिब समझा। और कुछ ऐसे भी थे जो अंदर से इन मोहताजों से हमदर्दी जता रहे थे, मगर खुलकर विरोध करने की या तो उनमें हिम्मत नहीं दिख रही थी या उसे दिखाना नहीं चाहते थे। माँ भी हार मानने वाली नहीं थी। देखा कि किसी का साथ नहीं मिल रहा है तो पुलिस स्टेशन जाने की चेतावनी देकर गई। पुलिस स्टेशन में इन नासमझों की रपट दाखिल कर ली गई और आश्वस्त किया गया कि जो भी मुजरिम साबित होगा, उसे कड़ी से कड़ी सजा दी जाएगी। दिन बीतते गए, लाखन सेठी के पकड़े जाने की कोई सूचना नहीं मिल पाई। चोखा बर्तन के काम भी छूट गए थे। इधर लक्ष्मी का पेट फूलते जा रहा था। पुलिस स्टेशन के चक्कर लगाकर थक गई थी माँ। एक दिन खुद पुलिस ही घर आई और माँ को थाने ले गई। लक्ष्मी पीछे पीछे दौड़ पड़ी थी। स्टेशन जाने पर पता चला कि लाखन सेठी के घर से पचास हज़ार के जेवरात चोरी के इल्ज़ाम में माँ को हिरासत में ले लिया गया है। लक्ष्मी उनके हाथ पैर जोड़ती रही, गिड़गिड़ाती रही, लेकिन उन पर इसका कुछ भी असर नहीं पड़ा। घर की तलाशी हुई, लेकिन गहनों का आता पता नहीं था। उनका कहना था कि पचास हज़ार रुपए जमा करो और अपनी माँ को ले जाओ। पचास हज़ार क्या पाँच सौ रुपए भी लक्ष्मी के पास नहीं थे। पैसों का इंतज़ाम ना होने के चलते उन दरिंदों ने एक और प्रस्ताव लक्ष्मी के सामने रखा। लक्ष्मी के पास कोई और रास्ता नहीं था। वो जानती थी कि उसी के कारण उसकी माँ हवालात में है और वो अपनी जान तक देकर उसे बाहर ले आएगी। यहाँ तो उसे अपनी आत्मा तक को बेचना पड़ रहा था। लक्ष्मी अपनी माँ को लिए घर लौट आई।
इन दो हादसों से माँ पर गहरा सदमा पड़ गया था। आए दिन बीमार रहने लगी थी। दो हफ़्ते भीतर ही इस नरकीय यातना से मुक्त हो गई। कहानी जारी रहेगी अगले अंक में। तो मिलेंगे अगले अंक में। नमस्कार।